बयाना भरत पर नाले की समस्या को लेकर कस्बिवासियों ने स्टेट मार्ग पर लगाया जाम देखिए बयाना से देवी सिंग प्रजापत की खास रिपोर्ट नगरपाली का द्वारा नाले की सफाई नहीं करवाने से आक्रोशित स्थानी लोग जाम लगा कर रहे हैं परदर्शन लोगों ने स्टेट मार्ग पर प्लास्टिक के कटों में मिट्टी भर एवं लकडी पत्थर डाल कर लगाया हुआ है जाम जाम लगने से दोनों और लगी वहानों की लंबी कतारे पुलिस इवं प्रशासन की अधिकारी मोके पर पहुँचकर लोगों से कर रहे हैं समझाईस बयाना भ्रमबाद मार्ग पर इस्तित लाल दर्वाजा चुमगी बस स्टेंट पर लगाया गया है जाम हुआ है होनी कुमपा है जाम चाहिए है हुँचकर ठाहिए हburg 02-19 यार बुकार एट एरिकल यब हीलिक O6 a तर बिन यागने ब्og मेरेको हशुर रख बमस्की करें ये जब दोट रख ए, जब आलने, रख उना , पैँ झालने, यं मिलporte जरो, जब के साथ प्रहए्म टोला करो नगादी नगानी आप अगानी आप यह नगाना नहीं जगानी जगानी आप यह वारा यह वारा है गाजू बसके पीछे हेते हैं पुलबे पुलबे करें पुलबे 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 जाजी बसके पीछे एते हैं पुल पहला है खुल पहले हैं पूल पहले हैं अगें आजी, कौन है बलाएं? आजी, कौन है बलाएं? मैं दीरेंदर कुमात, जेल वे पार कॉलोनी, लादरवाय बयाना, जहापर बाल नम्मर 20, और यह हमारा जो गंदे पानी का नाला है, वो अबूत पड़ा हुआ है, इसकी बार कहीं बार मैंने सिकाद भी की है, अब तक कोई सुनवाई ने हुई है, हार के मुझे इस टाय बे जाम लगाना पड़ा है, उसके बाद परसासन आया है, और तैसरी डार साब आये है, हमको आसवासन दिया है, और मैं चाहता हूँ कि किसी पिरकार से यह पूरा गंबी नदी तक साफ हो जाए नाला, और बार बार मेरे गणों में पानी बढ़ जाता है, बार साथ यह जाब, और एक-एक फुट पानी बढ़ जाता है, और मैं बहुत परिसान रहता हूँ, अब यह गंदा पानी बढ़ा हुआ है, आद देख रहे हैं सभी, और यहां तक पूरा बढ़ जाता है, और बदू आ रही है, बहुत ज़्यादा दुरगंद आने लगी है, उसके बाद मुझ इसे यह जाम के इस्खिती करनी फड़ी है,